ना मांस, ना मच्छी, ना अंडा, ना दूद, मैं सिर्फ चावल, रोटी और शुद्ध शाकाहरी खाना खाता हूँ शुद्ध शाकाहरी जोजेफ जी मिक्स्ट मार्शल आर्ट मास्टर हैं, जो 25 से भी ज्यादा सालों से मार्शल आर्ट्स प्रैक्टिस कर रहे हैं और तो और ये स्टूदेंस को भी ट्रेनिंग देते हैं, इस जेनरेशन को हेल्दी और फिट लाइफ जीने के लिए इंस्पायर करते हुए वो अपनी लाइफ का एक्जाम्पल देते हैं तो कोई बिनावेट ट्रेनिंग के ही फिट रहते हैं, आज हम आपको मिलवाएंगे ऐसे शक से, जिन्होंने अपनी फिट रहने की आदत से अपना नाम वर्ल्ड फेमस कर दिया है, मुन्नार केरिला यहां रहते हैं आयूर्विदिक प्रैक्टिशनर, 45 साल के डॉक्टर के जे जोजफ इन्होंने ब्रूस ली की सारी फिलमें देखी हैं, और उनी से इंस्पायर होकर इन्होंने डिसाइड किया, कि वो एक दिन बनेंगे मार्शिल आर्ट एक्सपर्ट कड़ी मेहनत के बाद उन्होंने ब्लेक बेल्ट भी हासिल कर ली है, मार्शिल आर्ट का सिलसिला इतना आगे बढ़ा कि आज उनका वर्ल्ड रिकॉर्ड है, मैक्सिमम नकल पुश अप्स करने का उन्होंने एक मिनिट में 82 नकल पुश अप्स किये हैं, क्या? 82? वो भी नकल पुश अप्स? कमाल है यार, पहले रिकॉर्ड था रॉन कूपर के नाम, जिन्होंने एक मिनिट में 79 नकल पुश अप्स किये थे रेगिलर पुशप्स के लिए आप फ्लाट हातों को ग्राउंड पर शोल्डर्स जितने डिस्चन्स पर रखते हैं लेकिन नकल पुशप्स नकल्स पर ही किये जाते हैं नकल पुशप्स के रिकॉर्ड को ब्रेक करने के लिए जोजफ जी ने कड़ी मेहनत किये और उन्होंने कई सालों तक पुशप्स टेकनीक्स पर काम किया जोजफ जी यंग जेनरेशन को इंस्पायर करना चाहते हैं आज के भटके हुए यूथ को सही रास्ते पर लाना चाहते हैं वर्ल्ड रिकॉर्ड ब्रेक करना भी उनके इस मिशन का हिस्सा है जोजफ सर मान गए आपकी पावर जोजफ जी का बेर हैंड से 17.99 mm मोटी तीन आयन बार्ज ब्रेक करने का भी रिकॉर्ड है इसलिए उन्हें आयन मैन भी कहा जाता है आयन मैन आज तक कभी जिम नहीं गए हैं लेकिन हर रोज ठाई घंटे ट्रेनिंग करते हैं सारे कराटे मूवमेंट्स, ग्राउंड एक्सराइज़स, सारे बॉक्सिंग मूवमेंट्स मैंने रोज प्राक्टिस करता हूँ और इनसी वज़े से मैं अपने जीवन में फोकस रहता हूँ साड़े चार बजे उसकर निकल जाते हैं ये नेचर के बीच जोजफ जी कहते हैं कि नेचर से उन्हें पावर मिलती है ऐसी पावर जो उन्हें नौन स्टॉप आके बढ़ती रहने के लिए इंस्पायर करती रहती है मीलो रनिंग, मार्शल आट्स प्रैक्टिस और वर्काउट ही इनके एचीवमेंट्स के राज हैं फिजिकली फिट रहने के साथ साथ उन्हें मेंचली भी फिट रहना पड़ता है और इसके लिए वो योगा, मेडिटेशन और तो और ये रेकी भी प्रैक्टिस करते हैं